हलो फ्रेंद्स कैसे हैं आप सब उमीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और बहुत कज सिख रहे होंगे जी हाँ दोस्तों तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था टेक्शरिंग और अभी जो ये चल रहा है फिलाल वो टी वन जिरो वन सकेच्छप में टेक्शरिंग एक सिरीच चल रही है तो इसमें भी मैं आपको बेसिक से सिखाने की कोशिस कर रहा हूँ और आप लोगों की आप लोगों से थोड़ी सी अप सपोर्ट और थोड़ी सी प्यार की उमीद है बस तो इसी तरह से तो इसी तरह से साथ देते रहिए और सीखते रहिए बहुत कच तो चली दूस्तों आज की वीडियो को सुरू कर लेते हैं तो फिरिंस आज किस वीडियो में हम लोग जैसा कि लास्ट क्लास में हमने आपको टेक्शरिंग दिखाया था वीडियो के साथ तो चली आज कुछ और इस पर करते हैं और चली सिब से पहले मैं यहां पर एक छोटा सा एक ऐसे बॉक्स पना लेता हूं ठीक है और इसको मैं थोड़ा ऐसे पर लेता हूं यह देखें अभी यहां पर जो बात आती है कि इसके अंदर मुझे टेक्शरिंग करनी है तो मैं क्या करता हूं ले लेता हूं टाइल्स और टाइल्स लेने के बाद मैं इसको ऐसे डाल देता हूं ठीक है अब इसको भी असे लेकर डाल सकते हैं या फिर जो भी चीज यहां से अच्छा लगए इसको या दी हम भी डाल सकते हैं ठीक है मैं यहां पर आज हम बात कर्ने वाले जैसा कि तो मैंने आपको दिखा दिया था की कैसे करना है तो अभी वीरे में कुछ और फंसन है उसे भी हम लोग करके देख लेते हैं तो जब आप यहां पे आएंगे ना तो आपको यहां से इसको तो open करने हैं यह इधर से open करेंगे तो आपको material का जो भी categories होता है वो मिल जाएगा लेकिन फिलाल मुझे इसकी जरूत नहीं है अब हम आते हैं इधर में और इधर में आने के बाद अगर आप यहां पे देखेंगे तो आपको यहां पे बहुत सारी चीज़े मिल जाएंगे जैसे डिफ्यूज है और डिफ्यूज में कुछ color है ऐसा और अगर आप इसके अंदर जाएंगे तो यहां पे आप मैपिंग कर सकते हैं अब भी मैं आपको डिखाऊंगा बट आगे कैसे सको करना है वो मैं बताऊंगा अभी देखे उसके बाद आपको मिलता है reflection ठीक है आप जो भी यहां पे changes करेंगे ना उसका reflection होगा यानि कि reflection मतलब उसका जो result है आपको यहां पे जाएगा कि आपने यहां पे क्या change किया है लेकिन अभी देखे यहां पे आपको यह दिख नहीं रहा है यह कुछ और है तो आपको क्या करना है कि इससे यह जो आप देख रहे नहीं यहां पे यह आईड्रॉपर इससे कंप्यूटर का ही है यानि कि software से ही है ठीक है उसके बाद आपको मिलता है reflection अब reflection के अंदर में बहुत सारी चीजह है तो यह reflection आपको कैसे पता चलगा reflection होता गया reflection मतलब कि जब अगर जो floor है या भी कोई भी surface जो glossy है तो उसमें क्या होता है कि अगर आप उस surface पे कोई object रखा हुआ होता है तो उसकी एक reflection आपको दिख लिए होती है चलिए मैं आपको यह समझाता हूँ और यह समझाने के लिए मैं यहाँ पर पहले एक छोटा सा ऐसे कुछ एक बना लेता हूँ यह देखिए तो मैंने कुछ ऐसे एक चीज़ बना लिया है और मैं इसको triple click करके कर लेता हूँ make group ठीक है कर लिया और इसको मैं उठा के रख लेता हूँ यहाँ पर तो यह देखिए यह हमारे surface पे अभी है और इसके अंदर हम कुछ texture डाल देते हैं यह देखिए यह texture डाल दिया है और मैं यहाँ पर edit में जाकर इसको छोटा कर लेता हूँ बहुत ज़्यादा बड़ा है तो मैं इसको कर लेता हूँ 10 इंच के आसपस कुछ ऐसा डाल दिया है आप अगर कुछ और डालना चाहते हैं तो कुछ और भी आप डाल सकते हैं समझने के लिए आपको असान डालगी चलिए यह मैंने डाल दिया फिलाल और अभी अब मैं इसका एक चोटा सा रेंडर लेता हूँ यहां से इंट्रेक्टिव रेंडर हम ले लेंगे तो यह आपको देखो यहां पर दिखना सुरू हो जाएगा लेकिन अगर आप दिखोगे न तो यहां पर सैड़ो ठीक है प्रॉपर है वो गिर रहा है बट इसकी कोई रिफ्लेक्शन यहां पर नहीं बन लिए ठीक है चले ब यहां पर आया और इसको ऐसे ठहर आया और इदर आका जोबशात है अब यहां से विर्टे कोरतेगा तो अभी देखोगे कि आपको यहां पर कुछ खास रिफ्लेक्शन जिसका नहीं लिल रहा है, लाइफ तो है, बट इसकी कुछ खास reflections हमें नहीं दिख रही है, तो अगर आपको इसको reflective करना है, यानि कि ये जो tiles है, वो reflective होगा, अगर इसको reflective करना है, तो आप यहां से इसके texture को select कीजिए, और आज ये reflection में, और reflection, जितना white होगा, उतना ज्यादा reflective होगा, black हो तो अभी आप देखेंगे कि ये थोड़ी सी reflective होनी, शुरू हो गई है, अभी मैं इसका render करके आपको दिखाता हूँ, और यहां से interactive render को हम कर लेते हैं, एक बट फिर से होगा, अभी आप देखेंगे, तो अभी आपको यहां पर कुछ खास तो नहीं दिख रहा होगा, तो मैं इसे एक विड्डो बना लेता हूँ, और मैं इसकी interactive render को ना करके, मैं इसका normal render लेता हूँ, तो उसमें आपको जादा अच्छे से समझाएगा, यह देखेंगे, अभी आपको यहां पर इसकी reflection दिख रही है, यह देखेंगे, चले मैं अब इसको और भी अच्छे से लाइट वगरा सब है, यह देखेंगे, यहां पर sunlight यहां पर already लगा हुआ है, अब मैं इसको इसको पगल लेता हूँ, और थूड़ा सा इसको कर लेता हूँ, rotate, जी हां बल्कुर, ऐसा, क्योंकि हमें इसको समझना है अच्छे से, क्या चीज़ है, क्या से काम कर रहा है, तो अभी आप देखेंगे, तो यहां पर आपको reflection कुछ खास तो नहीं मिल रहा है, ठीक है, reflection अभी कुछ खास नहीं मिल रहा है, जी हां, तो अभी मैं क्या करूँगा, कि मैं इसको select करूँगा, और यह देख रहे हैं कि यह जो reflection है, वो खास यहां पर कुछ नहीं आ रहा है, त ठीक है एंड आप इबर रेंडर सेटिंग में आकर इसको ओफ कर दीजिए ठीक है अभी यहां पर भी आपको बहुत ज्यादा कुछ समझ में आ रहा है तो देखो कभी-कभी क्या होता है कि आपको लाइट एक यूज़ करना पड़ता है तो चले मैं यहां पर एक काम करता हूं मैं यहां पर एक लाइट यूज़ करता हूं तो लाइट मैं यहां से लगाऊंगा और ऐसे एक लाइट दे देता हूं तो यहां पर एक लाइट मैंने लगा लिया और इसको कर लेता हूं इन्विजिबल एंड डिवल साइट ठीक है अभी मैंने इसको यहां पर एक लाइट को थोड़ा सा और हम बढ़ा लेते हैं लाइक 200 के आसपस कर देते हैं और एक बार फिर से इसको स्टॉप करके एक बार रेंडर मारते हैं अभी देखिए आपको इसकी reflection यहाँ पर दिखना सुरू हो गया है अगर आपको यहाँ पर लगता है कि यह reflection उतनी अच्छे से समझ नहीं आ रही है जितने अच्छे से समझ में आनी चाहिए फुल और यह देखिए आपका जो reflection है इसका है आप देख सकतो हो यहाँ पर मैं थोड़े देर के लिए sun को करता हूं बंद ताकि आपको यह reflection समझ में आप भी आप देख रहे हैं समझ में आरी है आपको तो दोस्तों lighting और तो थोड़ा चीज है trial and error का यानि कि आपको उसमें try बहुत करना होगा उसमें आपको चीजें ठीक करनी होगी देखिए अभी आपको यह reflection बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा तो यह texture to texture भी vary करेगा कि आप कौन सा texture ले रहे हैं कैसे काम कर देखिए reflection की जो glossiness है आपक तो अभी यहां से highlight glossiness वगरा को on करके भी देख लीजे तो देखिए आपको यहां पर बहुत clear आपको यहां पर reflection आपको दिख रहा होगा तो इस तरीके से अगर कुछ reflective surface बनानी है तो आप चीजे रिफलेक्टिव भी बना सकते हो और यहां से आप इसके reflection की जो glossiness है उसको कम ज़्यादा कर सकते हो कि कितना ज़्यादा आपको उसकी glossiness रखनी है और नहीं रखनी है यह देखिए अगर आपने इसको फ्रेशनल को अगर off कर दिया तो यह पूरी तरीके से यह जो है ग्लास बन जाएगा सी आप देख सकते हैं आप देखिए पूरी तरीके से ग्लास इसको हम चेंज कर रहे हैं और पूरी चीजे बदल जा रही है तो यह बहुत ध्यान रखना है अभी मैंने वापस से इसको on कर दिया है ठीक है और glossiness को मैं फुल कर ले रहा हूं अभी यह देखिए तो मेरे भाई वह जो चीज था वो पूरा का पूरा भी चेंज हो गया है आई यूर वगरा है यह देख रहे हैं पूरा का पूरा अदम metallic object में convert यह हो चुका है ठीक है अभी चीजे सब कुछ वही है जो था वही है तो मैं आई यूर को बंद कर देता हूं यह आई यूर आपको बंद करना बढ़ेगा फ्रेशनल को खाली बंद कर देंगे तो भी य यहां से आप इसकी जो सेडर्स हैं आप वही चेंज कर सकते हैं यहां पर काफी खूबसूरत तरीके से आपको यह तुरह से light की कमी है लाइट जब और आएगा तो इसमें जो reflection है वह आपको और भी समझ में आ जाएगा यानि कि अगर मैं light का जो intensity है वह थोड़ी सी बढ़ा लूँ तो यह सारी चीज़ें आपको और भी clear समझ में आएंगी ठीक है तो यह देखिए मैंने यहां से इस तरीके से मैंने इसको reflection यहां पर आप create कर सकते हूँ जो भी reflection करनी है आप यहां पर कर सकते हूँ और यहां पर देख भी सकते हूँ कि आप कितना reflective surface आप बना रहे हूँ चले मैं light को यहां से sunlight को off कर देता हूँ और don't worry मैं lighting भी आपको बहुत detail में पढ़ाऊँगा तो आ एक दिखे और सेम तरीके से आपको यहां पर जैसे reflection मिला है यहां पर reflection भी है आप reflection को भी थोड़ा सा on कर लिजे थोड़ा बढ़ा लिजे आज ज्यादा नहीं बढ़ाईगा ज्यादा बढ़ाएंगा तो काच कि जैसा दीखने लेगा तो ज्यादा नहीं करना और देखें यहाँ पे आपको यह जो है बहुत सही तरीके से अगर मैं इसकी थोड़ी सी है से render कर दूँ और मैं अभी interactivity को off कर देता हूँ और मैं आपको इसकी real render करके दिखाता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे यह render हो रहा है और यह देख सकते हो कि यह कितनी अच्छी reflections आ रही है और reflection दोस्तों और भी अच्छी होगी जब light और भी अच्छे से आप use करेंगे ठीक है तो friends उमीद है कि आपको reflection समझ में आ गया होगा कि कैसे आप किसी भी object में reflection create करेंगे बागी की चीज़े मैं आपको next वीडियो में बताऊंगा इस वीडियो में रखते हैं इतना ही वीडियो कर अच्छी लगी है तो like जरूर कर दीजेगा दोस्तों के साथ share कीजिए और चैनल पे नहे हैं तो चैनल को subscribe कीजिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजे तो मिलते हैं अब है take care and most important keep learning